Hello everyone, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है आज़ादी का अमृत महोत्सव पर भाषण। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि हमारे देश भारत की आज़ादी को 75 वर्ष पूरे होने की खुशी में देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और इस अवसर पर बहुत सारे कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है जिसमें आपको भाषण देना पड़ सकता है। इसीलिए आज हम आज़ादी का अमृत महोत्सव पर भाषण किस प्रकार से दे सकते हैं यह सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं।
भाषण की शुरुआत।
भाषण की शुरुआत में आपको वहाँ उपस्थित सभी लोगों को संबोधन देना होता है। तो आप या तो बोल सकते हैं कि आप सभी को मेरा नमस्कार, या फिर यहाँ उपस्थित सभी को मेरा नमस्कार, या फिर आप इस तरीके से बोल सकते हैं आदरणीय प्रधानाचार्य जी, सभी टीचर्स और मेरे देशवासियों, या फिर और मेरे दोस्तों। देन आप बोलेंगे आप सभी को मेरा नमस्कार और आज़ादी के अमृत महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएँ। इस तरीके से शुभकामनाएँ देने के बाद आपको दो पंक्तियाँ स्लोगन की बोलनी है। हमारा स्लोगन जो है वो आज़ादी के अमृत महोत्सव पर होना चाहिए। आज़ादी का अमृत महोत्सव मिलकर हम मनाएं, माँ भारती के चरणों में हम सब शीश झुकाएं। जब इस तरीके से आप स्लोगन के साथ अपने भाषण की शुरुआत करते हैं तो आपका भाषण बहुत ज़्यादा लोगों को प्रभावित करता है। इसका जो फर्स्ट इम्प्रेशन है वो बहुत अच्छा पड़ता है। इसीलिए हमेशा स्लोगन के साथ भाषण की शुरुआत करनी चाहिए। देन स्लोगन बोलने के बाद हम बोलेंगे, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष 15 अगस्त 2022 को हमारे देश भारत को आज़ाद हुए 75 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस उपलक्ष्य में भारत पिछले एक वर्ष से आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और यह महोत्सव अगले वर्ष 15 अगस्त 2023 तक मनाया जाएगा। देन इतना बोलने के बाद हम आगे इस महोत्सव को मनाने के उद्देश्य बताएंगे, क्योंकि महोत्सव की जानकारी तो हमने दे दी, अब इसका उद्देश्य भी हमें बताना है। इस महोत्सव को मनाने का एक मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों की 200 वर्षों की गुलामी के बाद मिली आज़ादी को सेलिब्रेट करना है या फिर मनाना है। और दूसरा प्रमुख उद्देश्य आज़ादी को पाने हेतु दिए गए वीर सपूतों के बलिदानों को याद करना है। देन तीसरा मुख्य उद्देश्य इस उत्सव के जरिए सभी देशवासियों को संघर्षों से मिली आज़ादी का मूल्य समझाना है और उनमें देशभक्ति की भावना को बढ़ाना है। साथ ही बीते 75 वर्षों में देश द्वारा प्राप्त की गई उपलब्धियां बतलाना है। इस तरीके से हमने जो जो इस महोत्सव को मनाने के उद्देश्य थे वो सब बता दिए हैं भाषण में। देन हम आगे अपने विचार इससे रिलेटेड रखेंगे।
आज की युवा पीढ़ी यानी कि हम लोग आज़ादी के संघर्ष से भली प्रकार से परिचित नहीं है। आज़ादी पाने हेतु देश को किन किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा, कितने लोगों की जानें कुर्बान हुई, कितने संघर्ष के बाद हमें ये आज़ादी मिली, यह सब युवा पीढ़ी को जानना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि हम युवा ही देश का भविष्य हैं। हमें आज़ादी का मूल्य ज्ञात होना ही चाहिए, जिससे कि आने वाले समय में देश को चलाने में आने वाली चुनौतियों का सामना हम कर सकें। हमें विद्यालयों में और किताबों में हमारा इतिहास पढ़ाया तो जाता है, लेकिन आज़ादी की संघर्ष गाथा को बहुत ही करीब से जानने की आवश्यकता है। बहुत सी गाथाएँ हमें पाठ्यक्रम में पढ़ाई नहीं जाती हैं, लेकिन उन्हें जानना और देशवासियों को बतलाना बहुत आवश्यक है। आगे आप बोलेंगे, हमारे देश भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। आज भारत हर क्षेत्र में अपना परचम लहरा रहा है, लेकिन हमारे भारत ने बहुत बुरा दौर देख रखा है। पिचहत्तर वर्ष पूर्व हमें आज़ादी विभाजन के रूप में मिली। देश की अर्थव्यवस्था की कमर बिल्कुल टूट चुकी थी। फिर उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध हुआ। बहुत से उतार चढ़ाव देश ने बीते पिछहत्तर सालों में देखे। फिर भी देश अपने निरंतर प्रयासों के बल पर आज एक मजबूत अर्थव्यवस्था के रूप में विश्व के सामने खड़ा है। आज भारत की सैन्य शक्ति से भला कौन परिचित नहीं है। दुनिया भर की नज़रें आज भारत पर टिकी हुई हैं। भारत की जो छवि दुनिया के सामने आज बनी है, उसके बारे में सोचकर बड़े ही गर्व की अनुभूति होती है। हम बड़े ही भाग्यशाली हैं जो ऐसे महान देश के वासी हैं। हमें देश के प्रति हमेशा कृतज्ञ रहना चाहिए। आज़ादी का ये महान उत्सव किसी धर्म या जाति विशेष का नहीं, अपितु संपूर्ण भारत देश का उत्सव है। पूरे भारत देश को इसमें भागीदारी निभानी चाहिए। अमृत महोत्सव के दौरान हो रहे सभी कार्यक्रमों जैसे कि हर घर तिरंगा अभियान में हिस्सा लेकर इस अभियान को सफल बनाना चाहिए। अंत में बस इतना ही कहना चाहूँगा या फिर चाहूँगी, महान है भारत देश, महान है इसकी आज़ादी, पाने को जिसे वीरों ने अपनी जान गंवा दी।
इसी आज़ादी का अमृत महोत्सव हमें मनाना है। जन जन की भागीदारी से आत्मनिर्भर भारत बनाना है, आत्मनिर्भर भारत बनाना है।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप आज़ादी का अमृत महोत्सव पर प्रभावशाली नारों के साथ एक बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली भाषण दे सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप प्रभावशाली।
आई होप यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो हेल्पफुल हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।